असलों आलों गाइस, hope you all guys are well, और अलम्दलिल्ला मैं भी बिल्कु ठीक हूँ, यह मैं आज जो बात करने के लिए हूँ ना, वो, क्रोना वायरस के बारे में बिल्कु बात करने के लिए हूँ, यह कि आईसकल सब दो उसी के बारे हैं बात करे रहे हैं और सब दो अपने-पने े लिए और का वियंकि कोष़ दे दूम, क्यूंकि मैं दिन में कुछ भी हो वाहिए डिए नहीं रह सकती अपना आपको, कि मुझे दिन में 2-3 बार भाहर जाना पड़ता है, और लासमी सी बात है, हर किसी को, किसी ने किसी काम से बाहर जाना पड़ता है, तो यार उसके करना आपको ये है, अपना आपको साफ रखना, भार से आ रहे हैं, फौरान आते के साथ, अपने कपड़े चेंज करें, हो सके, तो नहा लें, नहीं नहा सकते, कोई मजबूरी है, कोई परिशानी है, क्योंकि हमारे मुल्क में हर जगा कोई नहा कोई परिशानी रहती है, कही कि लाइड की गई किक्षीटा तो राहिर सी बात है, हर इनना की घर कहाएं किसी चीज की तो, जात है किसी कि कुए किसी किया हस्टों में एक दफ़हत है तो अगर पॉसे बुल वे अगर लो तो प्र हाथ थो लेगा लेगा लेकिन सही relação वी सेगंड के लिए कम से कम उसके बाहर आपको करना ही है कि यार आपके जो कपड़ें जो आपने बाहर पैन के आय थे जुनको चेंच किया है उनको बाहर ही रखें घर में ना लाएं क्योंकि वाइरस जब बाहर गए हैं तो जाहर से बाते हवाओं में भी शामिल है जब बाहर से आ तो आपकी एक चीज में हैं इन फैक्ट आपके बाल उत्त में है तो अगर घर से बाहर जाने तो आपको पूरा कवर करके जाएं मास्क कैप अगर बाइक पर आ तो हैलमेट क्योंकि यही टाइम है अपने आपको सेफ करने का हुकूमत इस चीज में आपके साथ नहीं देगी हुकूमत जितने दे सकती है वो करेगी लेकिन रियालिटी यह है कि हमें खुद कुछ करना है इस वक्त हम डर के अगर बैठे रहेंगे तो नहीं चलेगा बाकी एक और बात मैं आज जब भी बहार जाता हूँ तो मैं देखता हूं कि यार बहुत से ऐसे लोग हैं जो सीरियस नहीं हो रहें यार अजा़ अल्लाह का वास्ता सीरियस हो जाओ अब सीरियस हो जाओ क्यूंकि सज बताऊं तो तो फरेंकल भी फ़र्टने लगीए जिस क तो जो मैं बाहर निकल के देखता हूँ न तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो बिना मास्के घूम रहे हैं या प्लीज मास्क खरीद लो अफोर्ड नहीं कर सकते तो इतनी हेल्प लाइन आई है इतने लोग मदद कर निकले ते यार हैं प्लीज प्लीज उन लोग से कॉंटेक कर दो नहीं कर सकते तो मैं जब ये वीडियो डालूँगा तो मुझे कमेंट्स नो बता देना कि हम नहीं अफोर्ड कर सकते तो मैं आरेंज करवा दूंगा या मैं खुद कर दूंगा लेकिन प्लीज यार बी सेफ और जितना हो सके उतना कम घर से निकलो क्योंकि जितना आप कम घर से निकलोगे उतने खतरात कम होंगे मैं अभी अभी जस्ट बाहर से आया हूँ और देख सकते हैं आप मैं अभी नहा के बैठा हूँ और मैं वो कपड़े भी घर के बाहर रखे हुए तो यही है कि अपनी खुद केर करनी है आपको गौर्मिट आपको घर पे आके आपको केर निकलेगी आपके हाथों पे सैनिटाइजर नहीं लगाएगी ठीक है ना स्टे होम उन्होंने इसलिए कहा है कि आप घर पे बैठें बहुत जरूरी काम हो तो बाहर निकलें मैं अभी की अभी अभी की जस्ट 30 मिनट पहले की बाद आपको बदाता हूँ मैं भी आ रहा था सब कुछ बंदे कहीं कोई बंदा नहीं है सिर्फ पुलिसवार ले रहे हैं जो कि अपनी ड्यूटी निजाम दे रहे हैं मैं देखा है एक घर के बार तीन बच्चे खेल बिना मास्क के बिना किसी प्रोडेक्शन के मतलब या इतने घरवाले फारिग हैं या फिर उन बच्चों के घरवालों को उनकी कोई पढ़िंगी है कि मरते हैं मर जाएं या अल्ला का वास्ता इटली का हाल देखो दफनाने के लिए जगए नहीं हो आपे कि आप लोग पाकिस्तान में ये चीज़ चाहरे हो कि आप मर जाओ और आपके मौत में कोई एक बंदा भी ना हो क्योंकि दफनाया नहीं चाहेगा ये बात आप लोग को पता होनी चाहिए दफनाया नहीं जाएगा मेरे भाई मेरी भेनों मेरे दोस्तों मेरे अजीजों आपकी बाडी को डिसकंपोस किया जाएगा लेजर से तो प्लीज यही टाइम है अपने लिए कुछ करने का और बहार ना निकलो ये छुट्टियां ये हॉलिडेज नहीं है इस बात को समझो गली में बैठना फाल तू बंद कर दो दोस्तों से जिन्दगी रही न आगे जाके बहुत मिल सकते हो लेकिन प्लीज ये वक्त है खुद को बचाने का मुल्क को बचाने का कम से कम दिल को एक satisfaction मिलेगी कि यार हमने भी अपने मुल्क के लिए कुछ किया है हमने भी अपने मुल्क को safe रखा है घर में रहोगे तो इचीज कह सकते हो बाहर निकल के नहीं कह सकते बाहर निकलते हैं लड़के डंडे पढ़ते हैं हसते वे जा रहे होते हैं क्यों यार, क्यों निकल रहो आप क्या काम है आपके बाहर निकलने का कोई काम है बस छुटियां मिली होलिडेज निकलो बहार इंजॉय करो यार ये इंजॉयमेंट का दौर नहीं है ये वक्त अपने आपको बचाने का है वन्ना पागल है पूरी दुनिया जो लॉकडाउन करके बैठी हुई है या उनको ऐसी कुछ सूजाता खेल खेल में क्यार चलो आवाम को उनके घर में बंद कर दो यार यार प्लीज, प्लीज सबसे इंपर्टन बात 24 7 वजुलिए रहो और नमाचे पड़ो अपने ले दुआएं करो अपने अजीजों के लिए दुआएं करो अपने मुलक के लिए दुआएं करो इस मुल्क में रहने वाले हर एक इनसान के लिए दूआ करू कि आल्ला ताला हमें इस बिमारी से बहुत जल निकाले इस वाइरस हमारी जान चुटवाए मुली पागल नहीं है जो रातों को फिक्स दस बज़े सब लोग एक साथ अजाने देना शुरू हो जाते है यही वज़ा है समझते हैं इस चीज़ को कि कितना बड़ा खत्रा ऐसा हमारे सरों पर है अब तक 1000 to 1500 के बीच में केसिस रिजिस्टर्ड हो चुके हैं जिसमें से दस मौते भी हो चुकी है इस वाइरस के वज़े से प्लीज मैं जानता हूँ यह कौम डरने वाली कौम नहीं है लेकिन डरना भी नहीं है लड़ना है प्लीज खतम करना है इस वाइरस को हम इपने आंसे मामू, चाचू, फुपी, ताई जितने रिष्टिदार हैं उस सबसे जिन्दगे रही तो मिल सकते हो दुबारा जाके प्लीज ये वक्त है उनको भी सेफ करो अपने घर में रहके हो सके तो अपने कमरे तक अलग कर लो प्लीज सैनिटाइजर यूज करो डुडॉल यूज करो जो जयसिम को मिटाने के लिए आपके पास चीज अवैलिबल है उसे यूज करो, मैं यह नहीं कहता है सिर्फ सैनिटाइजर ही यूज करो कोई अफोड कर सकता है, कोई नहीं कर सकता लेकिन प्लीज अपने आपको बचाओ और एक और बात मैं कहाँ चाहूंगा हमारी गौर्वर्मेंट से यह किसी के लिए नहीं है अगर कोई इसको अपने पास लें चाहे तो ले सकता है लेकिन इसे भी मैं बात गौर्मेंट को कह रहा हूं कि तीन हजार पे एक मस्तूर को पूरे महीने के लिए इसकार यू सीरियस या मत दो तीन हजार भी अपने पास रखो उनके गर में राशन डलवा दो खुदा का वास्ता है और नाम इस वक अब मिडिल क्लास की बात करूँगा नापर क्लास की मैं बात करूँगा लूर क्लास की जो की बिचारे जोपडियों में रह रहे हैं उनको कौन बताएगा इस चीज़ों के बारे में क्या हो सेनिटाइजर इस्तमाल कर सकते हैं क्या हो डिटॉल इस्तमाल कर सकते हैं क्या उनके बाइतने पैसे हैं या जो लोग अपने घर को नहीं चला सकते उन्हें यह नहीं नहीं पता हो कि नहीं उन्हें रहें यह उन्हें उने back यह झाए Um;; इस आए उनकी मदद करें उन्हुन को है उनलोगों को वाये सोस्थे निख तो यह इसनाम पायरस पाया गया तो मैं ऐसी जोपर पट्टियों को देखता हूं रोट पे जिनके चाओ तरफ कच्रा है कच्रे के मजार खड़े में मजार बिल्डिंगे खड़ी में कच्रो की उन लोग के घर को पास क्या किया आप लोगों ने कुछ नहीं किया कच्रे तक तक तो आप लोग साफ करवा नहीं सकते हो और आप बोल तो stay home हैं लड़ना है लड़ना है इम्राइखान कैसे लड़े हैं बताओ न आप तो कहतो ड़ना नहीं है लड़ना है तो बताओ कच्रे कौन उठाएगा अगर नहीं उठा सकते तो भाई हम लोगों बोल दो कि आवाँ मेरा धाटाएगा उठाएगा जनुदो और श्ली नहीं कारेगा और अब लोगोसं कुछ हो का नहीं का लिएÁ्क eval ज़िए अपने ताएगारे मेरा घंगा कि यपने घंप कर लोग थो भी बत्रrr आएगे लिदाएगा उन्हाय नहीं है बैड़ी है कम से कम कुछ दिमाग को लगाएं अकल को घोड़ा है थोड़ा अकल को जोड़ दें पठानों वाली खोपड़ी मत इस्तमाल करें थोड़ा मिच्छ और बने आप प्राइम मिनिस्टर्य मुलक के थोड़ा तो क्या अहसास करें अपनी जिम्दारियों का वीडियो कॉल पर वीडियो कॉन्फरेंस बुलाई आपने अपनी जो बच्चोदियां कहनी थी वापने कह दी उसके बाद गायब हो गए यह वक्त है सब लोग को एक साथ रखने का यह वक्त यह नहीं है के में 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 चलने सब यह वक्त वो है कि सब को एक साथ जूड़ के चलना आपको और सबसे पहले इस प्रे करवाएं खुदा का वास्ता है आपको इस्टे होम इस्टे होम कैसे घर के अंदर भी वायरिस घुच जाएगा हवाओं में इस प्रेय करवाएं सीरियस हो जाएं अब भी मुझे कोई फरक नहीं पड़ता आपकी गवर्मेंट आज रहे हैं अगले दस साल और रहे लेकिन अपनी जिम्मेदारियों को समझ के प्लीज कोई काम ऐसा कर लें कि अगली दफ़ा भी एक सब लोग आपको वोट कर लें ऐसा ना हो कि अगली दफ़ा जब वोट मांगने जा रहे हो तो आपको जूतियां पढ़ रही हो प्लीज कुछ करें आप कम से कम कच्रा उठवा लें रोडो से इस पर रहे करवा लें और जो लोग जूपड़ी उपर रहता है उन लोग कोई एक जगा दे दें कि और लोग रह सकें उनके खाने पीने का बंदुवस कर दें आप प्लीज उनको तीने ज़र बेनी दें उनके एकर में राशन डलवा दें आप प्लीज महरवानी होगी आपकी करजे बाद में माफ हो जाएंगे ये वक्त करजे माफ करवाने का नहीं है चाहे नहीं से कुछ सीख लें और अगर नहीं सीख सकते तो बॉस रिजाइंग कर दें सीडिसी बात है क्योंकि आपके बस की बात नहीं है फिर बस आप लोगों के लिए दूस्तों यह यह अगर कोई गरीब आप लोगों को भी दिखता है तो प्लीज उसकी मदद कर दो यार मैं जानता हूँ अपने घर कोई नहीं लेकि आना चाहेगा लेकिन कम से कम उनको चीज़े तो फराम कर सकते हो पैसे ना दू पैसे नहीं दू कसम से पैसे मत दू पैसे फजूल है एक नोट है कागस का सिर्फ भार दो कोई वैलियो नहीं है राशन दे दो सैटाइजर अगर दे सकते हो तो वो खरीद के दे दो उनकी फैमिली के लिए उनको सिखा दो उनको मास्स खरीद के देख लो प्लीज अगर आप लोग कुछ कर सकते हो उन लोग लिए तो आप लोग भी करो रास्ते में से गुजरो जिसको अस मास्क नहीं हो उसको कहो मास्क पैने जाए मेडल हो अपर हो लोवर हो वो बन्दा नहीं खरीद सकता आप परचेस करके दो अलहम्दुलिल्ला अल्दा ने इतनी तो दे सकते हैं तो आप वो तीस पर वाल मास की खरीद लो कम से कम उसकी जान बचेगी थोड़ा तो सेफ रहेगा वो प्लीज और एक बात और देखें इस वाइरस की जो एक दिन की लाइफ होती है वो आड़ घंटे आप अगर सिर्फ आपको आठ घंटे आइसलेट कर लेंगे ना किसी से नहीं मिलेंगे यह वाइरस अगर आपके अंदर आया भी होगा तो अपने आप खातम हो जाएंगे आप बाहर से आ रहे हैं कम से कम आठ घंटे अपने आपको आइसलेट कर लें प्लीज आठ घंटे कही नहीं निकलें कहीं नहीं जायें किसी से नाम लें अपने घर में तक किसी से नाम लें प्लीज आठ घंटे अगर आप लोग उन्हें यह कर लिया ना आप लुआ की कसम यह वाइरस मर जाएगा खत्ब हो जाएगा खुदाफिस Stay home Be safe और हाथ बार बार दों है सेंट एदर यूज़ करें डॉल यूज़ करें I don't care about it लेकिन जम्स मारने के लिए यूज़ करें आसपास के महोल को भी साफ रखें और जो नहीं परशेश कर सकते हूँ चीज़ है उनकी मदद करें Please